So hello everyone, welcome back to my channel Bio Hub. तो बच्चा पार्टी, आज हम लोग देखने वाले हैं क्या चीज़ Class-12th के Bihar_board_biology के कुछ क्वेश्चन, जो viral क्वेश्चन है आपको vvi objective question जो 2022 में जो एग्जाम हो, होने वाले हैं कल 7 फरवरी को, जिसमें आपके पूछे जा सकते हैं, वही क्वेश्चन को आज हम लोग देख रहे हैं और समझेंगे जीव विज्ञान का, biology का, ठीक है। तो चलिए, तो इसमें आपको है जो 70 नंबर का टोटल क्वेश्चन रहेगा, फुल मार्क कितना रहेगा 70 नंबर का। इसमें आपको क्या चीज़ है, इसमें आपको टोटल जो क्वेश्चन रहेंगे 96 क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है। चलिए तो आगे क्वेश्चन हम लोग देखते हैं आगे, और उसके बाद समझते हैं एक एक क्वेश्चन को बारीकी से। तो ठीक है, आप वीडियो को पूरा अंत तक देखें और यदि चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकॉन प्रेस कर दें कि वीडियो का सभी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो ठीक है बच्चा पार्टी, चलिए हम लोग एक एक क्वेश्चन को बारीकी से समझ-, समझते हैं, ठीक है। चलिए, मॉर्निंग में आपको कुछ क्वेश्चन है जो समझाया गया था और दिया गया था, ठीक है। तो उसमें आपको बतलाया गया था कि कैसे क्या है जो करना है, और एक एक क्वेश्चन को उसमें भी आपको एक्सप्लेन किया गया था और बारीकी से समझाया गया था। तो लगभग क्वेश्चन है जो उसमें आपको 35 क्वेश्चन कुल हम लोगों ने देखा था। उसमें भी कुछ क्वेश्चन थे जो पहले हम लोगों ने देखे, देखा गया था, उसमें हम लोगों ने देखा था शॉर्ट में और लॉन्ग में भी, और उसमें अच्छा से आपको एक्सप्लेनेशन किया गया था, ठीक है। चलिए, तो हम लोग आज देख रहे हैं सेक्शन ए में आपसे पूछा गया क्या, खंड ए में क्या चीज़ लिखा हुआ है, ब-, क्या है, वस्तुनिष्ठ प्रश्न, जिसको हम लोग बोलते हैं ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस, ठीक है। देखिए, तो इसमें आपको लिखा गया है वन टू सेवेंटी, क्या वन टू सेवेंटी है four options, out of which only one is क्या correct, you have to mark your select क्या है selected option on the O M R sheet, answer any 35 question. देखिए, प्रश्न संख्या 1 से लेकर के 70 तक प्रत्येक प्रश्न के लिए 4 विकल्प दिए जाएंगे, जिनमें से एक सही आपको रहेंगे, ठीक है। अपने द्वारा चुने गए सही विकल्पों में ओ एम आर जो मिलेगा उत्तर पत्र में, उसमें आपको चिन्हित करना है, और इसमें आपको 70 क्वेश्चन में से किन्हीं 35 प्रश्नों का आपको उत्तर देना है, ठीक है, 35 प्रश्नों का। चलिए, तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में आपसे क्या पूछा गया देखते हैं बच्चा पार्टी, ठीक है। देखिए, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में आपसे पूछा गया कि टैप्टल कोशिका क्या बोल रहा है, टैप्टल सेल जो बोल रहे हैं कि टैप्टल सेल अर्थ, तो इसमें जो है क्या चीज टैप्टल सेल्स अर्थ। देखिए, टैप्टल कोशिका होती है तो क्या होती है, हैप्लॉइड होती है, क्या चीज अगुणित होती है, या डिप्लॉइड द्विगुणित होती है, या सी त्रिगुणित, क्या चीज ट्रिप्लॉइड, डी क्या है पॉलीप्लॉइड, तो क्या चीज बहुगुणित। तो इसका जो आपको सही आंसर क्या होगा, ये जो आपको टैप्टल सेल होता है जो क्या चीज होता है पॉलीपोलाइड होता है। क्या होता है बच्चा पार्टी, क्या चीज बहुगुणित होता है, क्या चीज बहुगुणित होता है। तो ऑप्शन नंबर इसका सही कौन होगा, डी नंबर ऑप्शन है जो आपको सही होगा, ठीक है। इसका है जो आपको टैप्टल सेल के बारे में है जो मैंने एक्सप्ला-, एक्सप्लेनेशन किया था, शॉर्ट क्वेश्चन देखे थे, लगभग हम लोगों ने 40 शॉर्ट और 40 लॉन्ग क्वेश्चन टोटल देख चुके हैं, जिसमें आपको लगभग क्वेश्चन एक एक क्वेश्चन को बारीकी से हिंदी और इंग्लिश में दोनों में एक्सप्लेनेशन किया गया था और समझाया गया था। अगर जो भी क्वेश्चन दिया गया अगर उतना आप पढ़ करके जाइएगा तो एग्जाम आपको बहुत अच्छा और बेहतर से बेहतर जाएगा, 90 प्लस मार्क्स ला सकते हैं, ठीक है। चलिए तो हम लोग फर्स्ट क्वेश्चन देखें, आप सेकंड नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं। सेकंड नंबर क्वेश्चन में बोल रहा है कि केला है जो उदाहरण है तो किस चीज़ का उदाहरण है इसमें आपको, ठीक है, वो किस चीज़ का है, ठीक है। चलिए तो ऑप्शन नंबर ए में देख देखते हैं क्या चीज़ इसमें आपको बोल रहा है क्या चीज़, banana is an example of किसका है, क्या चीज़, असंग, क्या है, असंग जनन, क्या है, असंग, क्या है, असंग जनन, क्या असंग जनन या क्या है बहुभ्रूणता या क्या है अनिसेल्फन और क्या चीज अनि क्या है अनिसेक जनन। देखिए ये इसका जो आपको इंग्लिश में लिखा है क्या एपोमेसिस, क्या है पोली इम्ब्रायोनी, और सी में दिया क्या चीज पार्थेनोकार्पी, और डी में दिया क्या चीज पार्थेनोजेनेसिस। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर टू का आपको क्या चीज पार्थेनोकार्पी होता है, क्या चीज अनिसेकल क्या है फलन होता है, क्या चीज अनिसेक फलन होता है, ठीक है। चलिए तो ऑप्शन नंबर इसका सही कौन है, partheno, banana is the an example of क्या चीज पार्थेनोकार्पी। तो ऑप्शन नंबर इसका सी है जो आपको सही आंसर है, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ रहे हैं, देख रहे हैं three number question. Three number question में आपसे पूछा गया है, जो मैंने आपको एक्सप्लेनेशन इसका मॉर्निंग में भी किया था, जिसमें आपको समझाया था क्वेश्चन, जिसको आप उसमें पूछ रहा था कि ईस्ट का जो फॉर्मेशन होता है तो उसमें बडिंग के बारे में पूछ रहा था। इसमें आपसे पूछ रहा है कि yeast is use to used in preparation of, तो किस चीज़ का प्रिपरेशन के लिए यूज किया जाता है। देखिए तो खमीर का उपयोग है जो इनको मतलब इसमें से तैयारी में किस चीज़ की तैयारी में किया जाता है, ठीक है, तब यूज होता है प्रिपरेशन किस चीज़ के प्रिपरेशन में, तो ठीक है। चलिए तो three number question option number A में दिया क्या चीज़, ऑप्शन नंबर ए में दिया है कर्ड, बी में दिया चीज, सी में दिया क्या चीज़ एसिटिक एसिड, डी में दिया क्या चीज़ इथाइल अल्कोहल। इसका जो आपको सही आंसर थ्री का कौन सा आंसर है, इथाइल अल्कोहल का यूज क्या चीज़, ईस्ट इज यूज्ड इन क्या चीज़ प्रिपरेशन ऑफ क्या चीज़ इथाइल अल्कोहल, क्या इथाइल अल्कोहल के लिए, क्या चीज़ इथाइल अल्कोहल के लिए, ठीक है। अब चलिए फोर नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं। फोर नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है, क्या पूछा गया है, देखिए फोर नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि menstrual cycle of human female is affected by, क्या जो मादा मनुष्य के मानसिक चक्र को प्रभावित करता है, तो किस चीज़ को, तो ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन को, only luteinizing hormone, estrogen only, और क्या चीज़ एफएसएच। एफएसएच का फुल फॉर्म क्या हुआ, फॉलिक्यूलर स्टिमुलेटिंग हार्मोन जिसे हम लोग कहते हैं, क्या चीज़ फॉलिक्यूलर स्टिमुलेटिंग हार्मोन। डी में दिया हुआ क्या चीज ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन और क्या चीज एफएसएच एंड एस्ट्रोजन। तो इसका सही आंसर क्या है, फोर का ऑप्शन नंबर डी, क्या चीज इसमें आपको है जो ल्यूटिन क्या चीज किस किस चीज़ को इफेक्ट इसमें आपको प्रभावित प्रभावित करता है, मादा क्या है मादा मनुष्य के मानसिक चक्र को, तो आपको क्या चीज़ ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन, एफएसएच, क्या चीज़ फॉलिक्यूलर स्टिमुलेटिंग हार्मोन एंड क्या चीज़ क्या है एस्ट्रोजन। तो इसका है जो ऑप्शन नंबर आपको डी नंबर है जो आपको समझाया गया था, ठीक है। इसमें हम लोगों ने जो आपको डायग्रामेटिक लेवल लेबलिंग करके डायग्रा, डायग्राम के थ्रू आपको समझाया गया था मेंस्ट्रुअल साइकिल के बारे में, और पूरा उसमें मैंने लॉन्ग आंसर टाइप में आपको क्वेश्चन में आपको एक्सप्लेन किया था। मैंने बोला भी था कि ये आपको है जो डायग्राम के साथ हो सकता है कि मेंस्ट्रुअल साइकिल का पूरा एक्सप्लेनेशन आपको पाँच नंबर का पूछा जा सकता है, हमेशा से पूछता आया है, ठीक है। तो इसको है जो बेहतर ढंग से आप समझ लीजिएगा और देख लीजिएगा एक बार फिर आप प्रीवियस जो वीडियो दिया गया है उसमें जा करके, ठीक है। चलिए।
अब आगे बढ़ रहे हैं, देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर फाइव में। क्वेश्चन नंबर फाइव में आपसे पूछा गया किस ग्रंथि का स्राव शुक्राणुओं को पोषित करता है, ठीक है। क्या चीज secretion of which gland nourishes, क्या चीज जो नोरिसेस का क्या हिंदी हुआ, जो पोषण के लिए, क्या चीज द पोषण के लिए the spermatozoa. Option number A में दिया क्या चीज सेमिनल वेसिकल, बी में दिया क्या चीज क्या है पेरिनियल ग्लैंड, और सी में दिया है क्या चीज प्रोटेस्ट ग्लैंड, और क्या चीज डी में दिया है बोथ बी एंड सी। तो इसका जो फाइव का आपको सही आंसर क्या है, फाइव का आपको सही आंसर सी नंबर है। सी नंबर में क्या है प्रोटेस्ट ग्लैंड, क्या है पौरुष ग्रंथि जिसको हम लोग कहते हैं हिंदी में, क्या चीज पौरुष ग्रंथि। तो ऑप्शन नंबर इसका सी है, क्या चीज है सी है ऑप्शन नंबर फाइव का, ठीक है। चलिए क्या चीज secretion of which gland nourishes the spermatozoa, तो क्या चीज प्रोटेस्ट ग्लैंड, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ रहे हैं, देख रहे हैं six number question. Six number question में आपसे पूछा गया है बाह्य निषेचन जो होता है, क्या चीज बोल रहा है कि बाह्य जो एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन, मैंने एक्सप्लेन जो आपको है जो फर्टिलाइजेशन को एक्सप्लेन किया था, फर्टिलाइजेशन का जो टॉपिक था मैंने उसको एक्सप्लेन किया था, तो आपको उसमें समझाया था कि एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन क्या होते हैं और इंटरनल फर्टिलाइजेशन क्या होते हैं। तो उसमें मैंने आपको बतलाया था कि एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन जो बाह्य निषेचन होता है तो आपको है जो क्या चीज इसमें उसमें जो आपको एग्जाम्पल दिया गया था, तो क्या क्या देखे थे हम लोगों ने, हम लोगों ने देखे थे आपको क्या चीज़ फीसेस के बारे में देखे थे, और क्या चीज़ और जो उसमें था फ्रॉग था, और इसी टाइप का उसमें आपको पूछा गया था, ठीक है। इंटरनल था जिसमें आपको ह्यूमन दिया गया था, मैन था, और क्या चीज़ एनिमल्स दिया गया था, ठीक है। तो इसका जो आपको जो सही आंसर है बाह्य निषेचन इनमें से किसके साथ, ऑप्शन नंबर इसका जो कौन सा सही होगा, ए में दिया हुआ क्या चीज़ जेली फिश, बी में दिया स्टार फिश, सी में दिया क्या चीज़ बोथ ए एंड बी, क्या चीज़ मतलब दोनों, और डी क्या चीज़ रेप्टाइल्स। तो इसका सही आंसर है आपको क्या चीज़ का सिक्स का सही आंसर क्या है सी नंबर। सी नंबर में क्या है बोथ ए एंड बी, क्या चीज़ जेली फिश भी होगा और स्टार फिश भी होगा। तो मैंने बोला था वहां पर भी एक्सप्लेनेशन किया था, तो उसमें आपको समझाया गया था कि फिश और फ्रॉग जो एग्जाम्पल आपको लिया गया था, तो ऑप्शन नंबर बी भी होगा और ऑप्शन नंबर ए भी होगा, तो क्या होगा तो बोथ होगा, ऑप्शन नंबर सी होगा जो सही आंसर है, ठीक है सिक्स का। चलिए अब आगे बढ़ते चलते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन में। सेवन में आपसे पूछा गया है कि जो सिनर्जिड सेल होते हैं, क्या चीज जो सिनर्जिड कोशिकाएं होती हैं, जो आपको क्या चीज होती हैं, क्या चीज हैप्लॉइड होती है, ट्रिप्लॉइड होती है या डिप्लॉइड या पॉलीप्लॉइड, क्या चीज अगुणित होती है, त्रिगुणित होती है, द्विगुणित होती है, बहुगुणित होती है। तो इसका सही आंसर क्या है, क्या है सिनिज, क्या है सिनर्जिड कोशिकाएं जो होती है, जो सेल्स होती हैं, जो क्या चीज होती है, तो क्या चीज आपको ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा सेवन का, तो ए नंबर होगा। क्या चीज होता है हैप्लॉइड होता है, क्या चीज अगुणित होती है, क्या चीज अगुणित होती है, हैप्लॉइड सेल होता है। क्या चीज सिनर्जिड क्या है सिनर्जिड सेल्स आर क्या चीज हैप्लॉइड सेल्स, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट में। एट में आपसे पूछा गया है स्वपरागण जो होता है, स्वपरागण जिसको हम लोग क्या चीज कहते हैं ऑटोगैमस पोलिनेशन इंग्लिश में कहते हैं उसको, क्या चीज autogamous pollination takes place in, तो स्वपरागण होता है तो क्या चीज इसमें आपको क्या चीज ऑप्शन नंबर ए में दिया क्या चीज क्या है जीटोनोगैमी में, और क्या जीनोगैमी में, और सी में दिया क्या चीज कैलिस्टोगैमी में और चैस्मोगैमी में। तो इसका जो ऑप्शन नंबर कौन सा सही है एट का ऑप्शन नंबर क्या चीज चैस्मोगैमी है जो आपको सही आंसर है। चैस्मोगैमी कौन सा ऑप्शन नंबर डी है जो आपको सही आंसर है। क्या चीज एट का ऑप्शन नंबर डी है जो आपको सही आंसर है, ठीक है। आगे बढ़ रहे हैं, देख रहे हैं nine number question. Nine number question में आपसे पूछा गया है टेटनस द्वारा उत्पन्न विष प्रभावित करता है, तो किस चीज को प्रभावित करता है? तो ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है, देखिए ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है पहले हम इसको इंग्लिश में आपको समझाते हैं। देखिए द टॉक्सिस क्या है, the toxin produce by the tetanus effects, किस चीज को इफेक्ट करता है? तो क्या चीज स्वैच्छिक मांसपेशियां को, अनैच्छिक मांसपेशियां को, सी क्या चीज दोनों ए एंड बी, और डी क्या चीज जबड़े की हड्डियों को। तो ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ क्या चीज इंग्लिश में देखिए वॉलेंट्री मसल्स, बी में दिया है क्या चीज इनवॉलेंट्री मसल, सी में दिया हुआ है बोथ ए एंड बी, और, और सी डी में दिया क्या चीज जॉ बोन्स। तो इसका जो ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा, क्या चीज दिया हुआ है वॉलेंट्री, इसमें जो आपको है क्या चीज स्वैच्छिक मांसपेशियां, क्या चीज वॉलेंट्री मसल्स है जो इसका सही आंसर है। क्या चीज ऑप्शन नंबर ए है, क्या चीज टेटनस द्वारा उत्पन्न विष प्रभावित करता है क्या चीज स्वैच्छिक मांसपेशियां को, क्या चीज वॉलेंट्री मसल्स को, ठीक है। चलिए वॉलेंट्री मसल्स इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। आगे बढ़ रहे हैं, देख रहे हैं दस नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा गया अबू क्या है अबूदरीय विषाणु क्या चीज रोगजनक है। ऑप्शन नंबर ए में दिया क्या चीज कैंसर, और बी में दिया क्या चीज क्षय रोग का, और सी में दिया क्या चीज पीलिया का, और डी में दिया है पोलियो का, और क्या चीज तो इसका देखिए इंग्लिश में लिखा है ओकोनोजेनेसिस, क्या oncogenesis virus is a pathogen of. तो मैंने आपको उसमें आपको एक्सप्लेनेशन भी दिया था, शॉर्ट एग्जाम क्या है शॉर्ट क्वेश्चन था उसमें, उसमें मैंने बोला था कि व्हाट इज ओकोनोजेनेसिस वायरस, उसमें आपको समझाया गया था कि ये जो किस चीज़ से रिलेटेड था। तो आपको ऑप्शन नंबर इसका जो सही होगा, जो आप लोग को भी पता होगा, इसका सही आंसर क्या होगा, कैंसर, ऑप्शन नंबर ए है जो इसका सही आंसर होगा। उसमें हम लोगों ने देखा था, अच्छा से आपको समझाया गया था जो तीन नंबर के क्वेश्चंस थे जिसमें, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर किस इसका जो सही आंसर क्या होगा, ए नंबर। देखिए जितना भी क्वेश्चन हम लोग देखते जा रहे हैं लगभग है जो हम लोग शॉर्ट और लॉन्ग देखे थे उससे रिलेटेड है। अगर आप लोग शॉर्ट लॉन्ग भी अच्छा से पढ़ के जाइएगा तो लगभग ऑब्जेक्टिव आपका बन जाएगा, जिस तरह जिस टाइप से आपको क्वेश्चन है जो एनालिसिस करके दिया गया था, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ रहे हैं ग्यारह नंबर क्वेश्चन में। ग्यारह नंबर क्वेश्चन में पूछा गया है कि पौधों में तृण मारक प्रतिरोध जीन होता है। तो इसमें जो आप है आप क्वेश्चन देखे होंगे तब समझ गए होंगे कि herbicides resistance gene of a plant. तो इसका जो ऑप्शन आपको कौन सा सही होगा, जो आपको ग्यारह का आप लोग भी खुद अनुमान लगा चुके होंगे, तो इसका सही आंसर होगा एच टी होगा। क्या चीज एच टी होगा जो इसका सही आंसर, क्या चीज सी नंबर ऑप्शन है, रेसिस्ट क्या है herbicides resistance gene of a plant is क्या चीज एच टी, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ रहे हैं बारह नंबर क्वेश्चन। बारह नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है पेनिसिलियम, क्या बोल रहा है पेनिसिलियम प्रति जैविक उत्पन्न होता है। क्या चीज पेनिसिलियम है जो क्या चीज प्रति जैविक उत्पन्न होता है, क्या चीज एंटीबायोटिक पेनिसिलिन, क्या है एंटीबायोटिक पेनिसिलिन ऑरिजिनेट फ्रॉम, क्या है एंटीबायोटिक पेनिसिलिन, क्या है पेनिसिलिन है पेनिसिलियम, पेनिसिलिन ऑरिजिनेट्स फ्रॉम, तो क्या चीज कृमि से या विषाणु से या पौधे से या पेनिसिलियम नोटेटम से। तो ऑप्शन नंबर इसका सही कौन सा होगा, बारह का आपका ऑप्शन नंबर क्या चीज पेनिसिलियम नोटेटम है जो आपको सही आंसर होंगे। क्या चीज जो एंटीबायोटिक पेनिसिलिन, क्या बोला antibiotic penicillin originates from the क्या चीज पेनिसिलियम नोटेटम। ये जो आपको क्वेश्चन पूछा गया, आप लोग क्वेश्चन देखे होंगे तो समझ गए होंगे कि किस चैप्टर से है। ये जो आपको चैप्टर है क्या चीज है ह्यूमन वेलफेयर से है, माइक्रोब्स इन ह्यूमन वेलफेयर जो चैप्टर है उससे ये क्वेश्चन आपको पूछा गया है, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ रहे हैं, देख रहे हैं तेरह नंबर क्वेश्चन। तेरह नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है क्या, जो जल क्रमक, क्या बोल रहा है, जल क्रमक में अग्रगामी समुदाय का निर्माण करता है क्या, in Hydrocera the pioneer community is formed by. तो ऑप्शन नंबर ए में दिया क्या चीज, पादप पलप, और बी में दिया क्या चीज, डायमेटम्स, और क्या चीज, हरित शैवाल, अब सी में दिया क्या चीज, बैसिलेरिया और लेमना और क्या साइपेरा, डी में दिया है दोनों ए एंड बी। तो इसका सही आंसर क्या होगा, इसका सही आंसर हम लोग देखते हैं तेरह का, तो इसका तेरह का आपको सही आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर ए नंबर है जो इसका सही आंसर है, फाइटोप्लैंक्टन जिसको हम लोग कहते हैं, क्या चीज, फाइटोप्लैंक्टन जिसको कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए है जो तेरह का सही आंसर है, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ रहे हैं, देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर चौदह में। चौदह में आपसे पूछा गया है क्या, चौदह नंबर में पूछा गया है कि एन एग्जाम्पल ऑफ क्या है, क्रूस्टोस क्या है, लाइकेन इज. तो अब देखिए क्या है, क्रस्टोज लाइकेन का उदाहरण है, तो किसका उदाहरण है, तो ऑप्शन नंबर ए में दिया क्या चीज, राइ क्या है, राइजोबियम, बी में दिया क्या चीज, पोटैमोजीटॉन, और सी में दिया क्या चीज, राइजो क्या है, कॉप्रोन, और डी में दिया है लेमना। तो इसका जो सही आंसर क्या है आपको चौदह का, चौदह का आपको सही आंसर क्या है, राइजो क्या है, राइजो कार्पन है जो इसका सही आंसर है, क्या चीज, राइजो कार्पियन है जो इसका सी नंबर ऑप्शन है जो आपको सही आंसर है, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ रहे हैं, देख रहे हैं, बढ़, आगे बढ़ते हुए देखते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह को। क्वेश्चन नंबर पंद्रह में आपसे पूछा गया है क्या, जो देखिए इसमें पूछा गया है कि क्या चीज यूरो क्या है, यू कॉर क्या है, क्रोमेटिन ऑफ क्रोमोजोम इज, क्या चीज गुण सूत्र का यू क्या है, यू क्रोमेटिन होता है। तो ऑप्शन नंबर ए में दिया उदासीन, बी में दिया क्या चीज आनुवंशिकता सक्रिय, सी में दिया क्या आनुवंशिकतीय निष्क्रिय, डी में दिया दोनों बी एंड सी। तो ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है क्या चीज इंग्लिश में न्यूट्रल, बी में दिया है जेनेटिकली एक्टिव, सी में दिया जेनेटिकली इनएक्टिव, और डी में दिया क्या चीज बोथ बी एंड सी। तो इसका सही आंसर है पंद्रह का आपको कौन सा ऑप्शन नंबर सही है, जेनेटिकली एक्टिव है जो इसका सही आंसर है, genetically active option number B है जो इसका सही आंसर होगा, क्या चीज genetically active, option number B पंद्रह का, ठीक है। अब देखिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं सोलह नंबर क्वेश्चन। सोलह नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा गया क्या, इसमें पूछा गया है कि हाइब्रिड क्या बोल रहा है, हाइब्रिड बाय क्या है, vigors occurs due to which event in the following. तो ऑप्शन नंबर ए में दिया है क्या चीज, होमो क्या है जाइगोस्टिक, और सी में दिया, बी में दिया क्या चीज क्रॉसिंग ओवर, और, और क्या चीज बोल रहा है, और सी में दिया क्या चीज हेट्रोजाइगोसिटी, और बी में दिया चैस्मिया। तो इसका जो सही आंसर है सोलह का आपको ऑप्शन नंबर कौन सा, क्रॉसिंग ओवर है जो ऑप्शन नंबर बी है जो इसका सही आंसर होंगे। क्या चीज hybrid virus occurs due to क्या चीज को, मतलब किस इवेंट को, तो क्रॉसिंग क्या चीज क्रॉसिंग ओवर के जो इवेंट होते हैं उसमें है जो आपको क्या चीज अकर, क्या चीज अकर करता है, क्या चीज ड्यू टू क्या चीज बीच इवेंट क्रॉसिंग ओवर, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ रहे हैं, देख रहे हैं सत्रह नंबर क्वेश्चन। सत्रह नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा गया, ये भी देखिए बहुत ईजी क्वेश्चन है, इसमें आपसे पूछा गया जफरबंदी, अब Murrah and Mehsana are the breed of the, किस चीज़ का ब्रीड होता है? तो आप लोग को भी पता होगा। ऑप्शन नंबर ए में दिया सी, बी में दिया कौ, डी सी में दिया गोट, डी में दिया क्या चीज़ बोफाइलो। तो इसका जो आपको कौन किसका होता है, तो यह आपको जो तीनों जो आपको दिया गया है ब्रीड, तो ये आपको जफरबंदी, मुराहा और क्या चीज़ मेहसाना, ये जो आपको नस्लें हैं क्या चीज़ का, भैंस का है। तो इसका डी नंबर ऑप्शन है जो आपको सही है, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, देखते चलते हैं अठारह नंबर क्वेश्चन में। टोटल हम लोग को सत्तर क्वेश्चन समझना है, ठीक है। चलिए अठारह नंबर क्वेश्चन देखते हैं। अठारह नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है fish flour is rich in, तो ऑप्शन नंबर ए में दिया क्या चीज़, ए में दिया हुआ कार्बोहाइड्रेट, बी में दिया फैट, सी में दिया प्रोटीन, डी में दिया क्या चीज़ विटामिन। तो इसका जो ऑप्शन नंबर कौन सा सही है, अठारह का, अठारह का प्रोटीन है जो आपको आंसर सही होगा। क्या चीज़ प्रोटीन की है, मछली के फ्लोर में क्या चीज़ प्रचुर हो, प्रचुरता होती है, तो किस चीज़ का, तो प्रोटीन का, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं उन्नीस नंबर क्वेश्चन। उन्नीस नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है अनुदैर्ध्य विखंडन किसके, किसमें होते हैं, जो क्या बोला है अनुदैर्ध्य विखंडन जो होते हैं जो किसमें होते हैं, तो binary fission is longitudinal is, क्या binary fission is longitudinal is, तो ऑप्शन नंबर इसका जो उन्नीस का जो सही आंसर क्या है जो हम लोग देखते हैं, देखिए तो अमीबा इसमें दिया हुआ है, प्लाज्मोडियम दिया हुआ है और वोर्टिसेला दिया हुआ है, पैरामीशियम। तो इसका सही आंसर उन्नीस का आपको कौन सा है, उन्नीस का वोर्टिसेला, सी नंबर है जो आपको ऑप्शन सही है। चलिए अब बीस नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। बीस नंबर क्वेश्चन को हम लोग समझते हैं। बीस नंबर क्वेश्चन देखिए, ये भी क्वेश्चन बहुत ईजी लग रहा है। इसमें आपको पूछा गया है मार्केंटिया इज ए क्या dioecious plant and its sex organs developed, तो किस चीज का, तो इसमें जो आपको सही आंसर क्या है आपको बीस का, तो ये बीस का सही आंसर देखते हैं। देखिए ऑप्शन ए में दिया टासेल, बी में दिया क्या चीज आर के गोनफोरिया, और सी में दिया क्या चीज आर्थेनोडेफोरे, और डी में दिया क्या चीज बोथ बी एंड सी। तो इसका सही आंसर क्या है बी और सी होगा। बी में क्या है आर के गोनीफोरी, और सी में दिया क्या चीज आर्थेन क्या है एंथ्रो क्या है एंथर ए डो फोरी, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा बी और सी, तो क्या चीज डी नंबर ऑप्शन है जो आपको सही होगा, बोथ बी एंड सी, ठीक है। चलिए बीस नंबर क्वेश्चन देखे हैं, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ रहे हैं, देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर इक्कीस में। इक्कीस में आपसे पूछा गया है क्या बोल रहा है कि जीनोटाइपिक, देखिए ये जो क्वेश्चन है जो हम लोग कुछ समय पहले इसको हम लोग समझे थे, लगता कल के है जो लेक्चर दिए थे उसमें आपको ये क्वेश्चन है जो पूछा गया था। आज जो मॉर्निंग में जो दिए दिया गया था तो उसमें था लगता फिनोटाइपिक पूछा गया था, तो उसमें भी उसमें है जो आपको बतलाया गया था, ठीक है। तो अब आगे इसका भी देखते हैं सही आंसर क्या है। इसमें पूछ रहा है जेनो क्या है genotypic ratio of a monohybrid cross will be, एक मोनोहाइब्रिड क्रॉस का जीन प्रारूप अनुपात होता है तो कितना, तो ऑप्शन नंबर ए में दिया ए रेशियो वन, बी में दिया टू रेशियो वन, सी में दिया हुआ क्या चीज थ्री रेशियो वन, डी में दिया one ratio two ratio one.
इसका जो सही आंसर है इक्कीस का, जो आपको सही आंसर क्या है, डी नंबर है। डी नंबर में क्या है, डी नंबर में आपको one ratio two ratio one है जो आपको सही आंसर है, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते चलते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर हम लोग 22 में देखते हैं। 22 में आपसे क्या पूछा गया, 22 में आपसे पूछा गया है कि एक जीन युग्म दूसरे के प्रभाव को छिपा देता है, तो यह जो घटना कहलाती है, जो क्या कहलाती है, ठीक है। तो चलिए ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ क्या चीज, ए, ए में दिया क्या चीज उत्परिवर्तन, बी में दिया प्रबलता, सी में प्रभाविता और डी में दिया क्या चीज सह प्रभाविता। क्या चीज इसमें इंग्लिश में पूछा, a gene pair hides the effect of another the phenomenon is called. तो ऑप्शन नंबर ए में दिया म्यूटेशन, बी में दिया एपिटेसिस, बी सी में दिया डोमिनेंस, डी में दिया कोडोमिनेंस। तो बाईस का जो आपको सही आंसर होंगे जो क्या चीज होंगे, एपिटेसिस है जो आपको सही आंसर होंगे। बाईस के आपको कौन सा सही आंसर होंगे, एपिटेसिस होंगे। देखिए तो ये जो आपको एपिटेसिस है जो आपको क्या है, देखिए तो ये जो है these type of genes are क्या चीज नोन एज एपिटेसिस जीन्स, ठीक। इसको हम लोग क्या चीज के नाम से जानते, इसमें हम जानते हैं कि these types of genes are known as epitasis genes, hence the phenomena in which when क्या है वन जीन, क्या बोल रहा है one gene pair pair hide the effect to another gene, it is called क्या चीज, उसको it is known as the क्या चीज, हम उसको एपिटेजेनेस क्या है एपिटेसिस के नाम से जानते हैं, ठीक है। चलिए तो ऑप्शन नंबर इसका बी सही है बाईस का। अब आगे बढ़ रहे हैं, देख रहे हैं तेईस नंबर क्वेश्चन। तेईस नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा गया क्या, एन एग्जाम्पल ऑफ, क्या बोल रहा है, एन एग्जाम्पल ऑफ म्यूटामिल क्या है लिज्म, क्या बोल रहा है म्यूटालिज्म इज। तो ऑप्शन तेईस का जो सही आंसर क्या होंगे, तेईस का आपको सही आंसर क्या होंगे, तो देखिए ऑप्शन नंबर आपको सी नंबर है जो आपको सही आंसर होंगे। सी नंबर में क्या दिया हुआ है, सी नंबर में सेलिजिनेला, सेनिजिनेला, बी नंबर, इसका जो आपको सही आंसर क्या होंगे, इसका जो क्या चीज सी नंबर होंगे। तेईस का सही आंसर क्या होंगे, an example of mutualism is. तो ऑप्शन नंबर इसका जो सही होंगे सी नंबर क्या चीज स्पायरोगायरा, सी नंबर ऑप्शन है जो इसका सही आंसर है, ठीक है। चौबीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। चौबीस नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है क्या, इसमें पूछ रहा है कि नेचर क्या है, nature of climax community depends upon, तो किस चीज पे डिपेंड करता है, क्लाइमेट पे या क्या चीज वाटर पे या सॉइल फर्टिलिटी पे या टेम्परेचर पे, तो किस चीज पे डिपेंड करता है। तो चौबीस का सही आंसर जो होंगे क्या चीज क्लाइमेट पे, जलवायु पर है जो डिपेंड करता है। Nature of climax community depends upon the क्या चीज क्लाइमेट पे, जलवायु पे डिपेंड करता है, ठीक है। चलिए पच्चीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। पच्चीस नंबर क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया, इसमें आपसे पूछा गया है क्या, इसमें आपसे पूछा गया है कि बा, एक बाध्य जड़ परजीवी है, तो क्या है, अमरबेल है या बिस्कम है या रे, क्या है रेफलेसिया है या डी दोनों ए एंड सी। तो इसका सही आंसर क्या होंगे जो देखते हैं पच्चीस का, तो एन ओब्लिएट रूट्स पारासाइटिस, तो ऑप्शन नंबर ए में दिया कुकुरबीटा, सॉरी कुकुरबेटा नहीं है, क्या है? कस्कूटा। और बी में दिया क्या चीज? बीसकम। और सी में दिया क्या चीज? रेस क्या है? रेफलिसिया। और डी में दिया क्या चीज? बोथ ए एंड सी। तो इसका सही आंसर होंगे पच्चीस का आपको सही आंसर क्या होंगे? पच्चीस का सही आंसर आपको सी नंबर होंगे। सी नंबर में क्या है? रेफलिसिया है जो आपको सही आंसर है, ठीक है। चलिए छब्बीस नंबर क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया? छब्बीस नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा गया कि ए म्यूटाजेनिक, क्या बोला? ए म्यूटाजेनिक पॉल्यूटेंट इज, क्या एक उत्परिवर्तन प्रदूषण है? तो क्या है? कार्बन है, या क्या है? ऑर्गेनोफॉस्फेट है, या क्या है? क्लोरिनेट हाइड्रोकार्बन या नाइट्रोजन ऑक्साइड है। तो इसका जो सही आंसर होंगे ऑप्शन नंबर सी लग रहा है, इसका सही आंसर सी लग रहा है। इसमें आपको जो होते हैं एक नाम से हम लोग और जानते हैं जिसको हम लोग A P sorry P A H बोलते हैं उसको। उसका जो फुल फॉर्म होता है क्या चीज़ होता है? पॉलीसाइक्लिक एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन होता है। मेटाबॉलिक ऑफ क्या चीज़? पोलाबोलिक क्या है? पोलाबोलिक एरोमेटिक क्या चीज़? हाइड्रोकार्बन के नाम से जानते हैं, पी ए एच जिसको हम लोग कहते हैं, ठीक है। ऐसे इसका जो आपको सही आंसर क्या है? Chlorinated hydrocarbon, option number C, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं सत्ताईस नंबर क्वेश्चन। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन में पूछ रहा है कि इसमें है जो कौन है जो नॉन बायोडिग्रेडेबल पॉल्यूटेंट है। तो आपको जो सही आंसर क्या है, इसमें आपको ग्रीन लीव्स दिया दिया हुआ है सत्ताईस के क्वेश्चन में, और क्या चीज़ न्यूज़पेपर और कॉडंग्स और क्या चीज़ है आपको डीडीटी। देखिए तो इसमें नॉन बायोडिग्रेडेबल बोल रहा है, इसमें है जो देखिए लगभग हम लोग का है क्या चीज़ ग्रीन लीव्स जो होते हैं वो भी है जो क्या चीज़ आपको है जो क्या चीज़ जो मिट्टी होती है, सॉइल होती है, उसमें मिल जाती है, न्यूज़पेपर भी और कॉडंग भी। लेकिन डीडीटी है जो आपको है जो क्या चीज़ है, ये आपको नॉन बायोडिग्रेडेबल पॉल्यूटेंट है, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते चलते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस का, अट्ठाईस का क्वेश्चन देखते हैं। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि जो शुक्राणु का जो विकास होता है जो कहाँ होता है, क्या अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है जो शुक्राणु का जो विकास होता है तो आपको कहाँ होता है। तो इसका जो ऑप्शन नंबर ए में दिया है शुक्र वाहिनी, या बी में दिया है क्या चीज़ शुक्राणु नलिकाओं में, या पोर्टेस ग्रंथि में, या अंतराली कोशिकाओं में, क्या चीज़ वेयर इज स्पर्म डेवलप्ड, ठीक है। तो चलिए इसका जो ऑप्शन नंबर ए में दिया वास डिफरेंस, बी में दिया सेमिनस फेस्टिबुल, सी में दिया पोर्टेस्ट ग्लैंड, और डी में दिया क्या चीज़ क्या है इंटरटेस्टियल सेल्स। तो इसका जो सही आंसर होंगे आपको अट्ठाईस का ऑप्शन नंबर बी हो गया, जो इसका सेमिनिफेरस ट्यूबुल है जो इसका सही आंसर होंगे। देखिए इसमें क्या होता है, आपको मैंने एक्सप्लेनेशन किया था उसमें मेल रिप्रोडक्टिव जो सिस्टम था उसमें मैंने आपको समझाया था एक एक चीज़ आपको है जो स्क्रोटल से लेकर के स्क्रोटल सेक्स से लेकर के आपको है जो टेस्टिस कैसे कवर्ड रहता है, उसके बाद कैसे जाता है यूरेथ्रा तक कैसे है जो निकलता है, एक एक क्वेश्चन को मैंने बारीकी से समझाया था उसमें एक एक एक्सप्लेनेशन और डायग्राम उसमें आपको हो सकता है कि आपको वो भी अगर पूछ दे, नहीं तो मेल पूछ दे या फीमेल पूछ दे, या आपको अमीबा के बारे में पूछ दे अगर डायग्राम बनाने के लिए तो आप है जो इजी वे में बना सकते हैं। तो इस सब जो क्वेश्चन ये सब क्वेश्चन को आप अच्छे से समझ करके जाएंगे घर से, ठीक है। चलिए, तो ये जो आपको होते हैं सेमिनिफेरस ट्यूबुल, इसमें आपको जो होते हैं जो आपको क्या चीज़ टेस्टिस से, क्या चीज़ टेस्टिस से है जो यहाँ पर क्या चीज़ टेस्टिस से फॉर्मेशन होता है यहाँ आपको स्पर्म का, ठीक है, स्पर्म का वो जाता है कहाँ, वास डिफरेंशिया होते हुए आपको क्या चीज़ सेमिनिफेरस ट्यूबुल में। तो यहाँ पर वही पूछ रहा है कि where is the sperm developed, तो ये आपको ये भी कह सकते हैं कि टेस्टिस भी अगर दिया रहेगा था, लेकिन आपको है जो यहाँ पर पूछ रहा था सेमनी क्या है, सेमनीफेरस ट्यूबुल है जो सही आंसर है। देखिए the testis are the where क्या sperm are produced, a testis are the क्या चीज लिंक्ड टू द क्या चीज क्या है रेस्ट ऑफ द क्या चीज मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, उसका द क्या चीज उसको हम क्या कहते हैं वास डिफरेंस, और वो वास डिफरेंस से कहाँ जाता है सेमनीफेरस ट्यूबुल्स में जाता है, ठीक है, सेमनीफेरस ट्यूबुल्स में, ठीक। चलिए अब आगे बढ़ रहे हैं उनतीस नंबर क्वेश्चन में। उनतीस नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा गया क्या, इसमें भी पूछा गया आपको क्या चीज फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम से ये क्वेश्चन है, ठीक है। इसमें आपसे पूछा गया है रिलैक्सिन हार्मोन किस क्या है, किसके द्वारा है जो निर्मित होता है, क्या बोल रहा है जो रिलैक्सिन हार्मोन है, उनतीस नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है जो रिलैक्सिन हार्मोन है जो आपको है जो किसके द्वारा स्रावित होता है, मतलब जो किसके द्वारा निर्मित होता है, ठीक है, आपको निर्मित होता है। Relaxin hormone is produced by, तो ऑप्शन नंबर इसका जो आपको कहाँ से होता है तो ओवरी से होता है रिलैक्सिन हार्मोन। इसमें अगर आपको ओवरी के जगह अगर कॉर्पस ल्यूटियम भी अगर दी, दी दे दिया जाता है तो आप उसको भी सही लगा सकते हैं, अगर दे दिया जाए, अगर ओवरी नहीं रहे तो आप उसको भी सही आंसर लगा सकते हैं, ठीक है। तो यह आपको है जो आपको अगर इसमें आपको पूछा जाए तो आप इसको लिख भी सकते हैं, अगर सब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछ दिया जाएगा तो, ठीक है। तो इसका जो आपको सही आंसर जो होंगे आपको क्या चीज ओवरी है जो इसका सही आंसर होंगे। देखिए relaxin hormone are the secreted in the ovary by the क्या चीज कॉर्पस ल्यूटियम। व्हेन क्या चीज women is the pregnant the क्या चीज placenta will also release the hormone will क्या द यूट्रीन लिगनिंग जिसको हम लोग कहते हैं, ठीक है। तो ये जो आपको है जो इसका सही आंसर ए नंबर है, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ रहे हैं, देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर तीस में। तीस में आपसे पूछा गया है जो गैस्ट्रूला, क्या बोला, गैस्ट्रूला में एक छिद्र होता है जो कहलाता है, तो हम लोग उसको क्या कहते हैं, जो गैस्ट्रूला में एक जो छिद्र होता है पोर्स होता है, गैस्ट्रूला है जो पोर्स नोन एज, तो क्या चीज ऑप्शन नंबर ए में दिया जू स्पोर्ट्स, बी में दिया ब्लास्टोपोर्स और सी में दिया क्या चीज प्लेनो स्पोर्ट्स, डी में दिया ओ स्पोर्ट्स, क्या चीज। तो इसका जो सही आंसर है आपको तीस नंबर का क्या चीज बी नंबर ऑप्शन है जो आपको सही आंसर है। बी नंबर में क्या है ब्लास्टोपोर्स है जो इसका सही आंसर है, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, देखते चलते हैं क्वेश्चन नंबर इकतीस में। इकतीस में आपसे पूछा गया है क्या, इकतीस में पूछा गया है कि four limbs of human and wings of bird are, जो आपसे पूछा गया है इसमें क्या कि जो मनुष्य के अग्र अंग तथा पक्षियों के पंख जो होते हैं तो आपको उस मतलब उसको किस अंग के नाम से हम लोग बुलाते हैं, क्या चीज एनालोगस कहते हैं या वेस्टिजियल, क्या वेस्टिजियल ऑर्गन्स कहते हैं या होमोलोगस ऑर्गन्स कहते हैं या पैरेलल ऑर्गन्स कहते हैं।
तो इसका जो आपको सही आंसर है इकतीस का सही आंसर क्या होगा, इकतीस का आपको सही आंसर सी नंबर होगा। उसको हम लोग क्या चीज़ होमोलोगस ऑर्गन्स कहते हैं। आ-, आप ये क्वेश्चन आपको ये भी है जो याद रखना, हो सकता है कि आपको वही पूछ दे। हम लोग जो अभी है, जो अभी के जो अथी में है, जो हम लोग को जो मैन को है जो क्या चीज़ होमोसेपियंस के नाम से जो साइंटिफिक नेम है, जो आप लोग जो ह्यूम के उसमें हम लोग क्या चीज़ होमो जो साइंटिफिक नेम है क्या चीज़ होमोसेपियन के नाम से हम लोग जानते हैं, ठीक है। तो वो भी क्वेश्चन को आप, वो भी है जो बहुत बार रिपीट हुआ है, तो वो भी क्वेश्चन को आप लोग बेहतर से समझ लीजिएगा, ठीक है। देखिए बत्तीस नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा गया क्या, बत्तीस नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है क्या, इसमें पूछा गया है कि age of fishes is called as. देखिए एज मानव का अलग नाम होता है और जो मछली है उनका भी अलग नाम होता है, तो इसमें वही पूछ रहा है कि age of fishes is called, तो उसको हम लोग किस नाम से जानते हैं, तो डिवोनियन, और बी में दिया क्या पेरीमैन, और सी में दिया क्या चीज सिलरीन, और डी में दिया क्या चीज ट्राइसेसिक। तो इसका जो सही आंसर क्या है, इसका त्रिएसिक। तो इसका जो सही आंसर क्या है आपको बत्तीस का सही आंसर क्या है, ए नंबर है, क्या चीज डेवोनियन के नाम से हम लोग जानते हैं, ठीक है। देखते हैं तैंतीस नंबर क्वेश्चन, तैंतीस नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा गया, देखिए ये भी क्वेश्चन है जो बहुत इजी है, ये भी क्वेश्चन है जो बहुत बार रिपीट हुआ है और बहुत बार मैंने इसको समझाया है। इसमें आपसे पूछा गया लॉ ऑफ क्या चीज़ बोल रहा है, इसमें आपसे पूछा गया है लॉ ऑफ क्या चीज़ बोल रहा है थर्टी थ्री में कि law of embryonic development was क्या चीज़ प्रपोज्ड बाय, तो किनके द्वारा प्रपोज किया गया था, किनके द्वारा है जो दिया गया था, तो इसका जो तैंतीस का ऑप्शन है बोन बियर के द्वारा दिया गया था। क्या चीज, तैंतीस का सही आंसर क्या है, बोन बियर के द्वारा है जो आपको दिया गया था। कब दिया गया था, तो अठारह सौ क्या अठारह सौ अट्ठाईस ईस्वी में है जो दिया गया था। क्या चीज, law of embryonic development was proposed by कब, तो बोन बियर के द्वारा दिया गया था, तो अठारह सौ अट्ठाईस ईस्वी में। अगर आपसे पूछ दिया जाए कि अगर ईस्वी का नाम, तो उसमें आप ये भी समझा सक, वहां पर लगा सकते हैं क्या चीज एटीन ट्वेंटी एट है, ठीक है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौंतीस में। चौंतीस में आपसे पूछा गया है, क्या पूछा गया है, इसमें पूछा गया है transgenic plant having higher storage protein is, क्या ट्रांसजेनिक प्लांट जो होते हैं इसमें आपको बोल रहा है कि हायर स्टोरेज प्रोटीन, तो किस चीज कौन जे किस प्लांट में होते हैं, पोटैटो में या टोमेटो में या मेज या राइस। इसका जो सही आंसर क्या है आपको बी नंबर होंगे। बी नंबर में किसमें, जब इसमें आपको जो है ट्रांसजेनिक प्लांट है इसमें हाई स्टोरेज प्रोटीन होता है, तो पोटैटो में स्टोर्ड होता है, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, देखते हैं पैंतीस नंबर क्वेश्चन। पैंतीस नंबर क्वेश्चन ये भी है जो आपको क्वेश्चन है जो बहुत बार पूछा गया है। ये क्वेश्चन जो एनसीईआरटी बुक है उसमें है, जो आप देखिएगा तो उसमें आपको है जो इसको एकदम बेहतर ढंग से आपको लिखा गया, समझाया गया ये चीज़ को। इसमें आपसे पूछा गया है क्या, जो देखिए हम लोग समझते हैं, इसमें आपसे यही पूछा गया है कि मेल्टिंग ऑफ डीएनए क्या बोल रहा है, डाई क्या है डीऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड जिसको हम लोग कहते हैं डीएनए, एट क्या चीज seventy degree Celsius is due to break down of the which bond. किस बॉन्ड को ब्रेक डाउन करता है सत्तर डिग्री सेल्सियस पे, तो आपको क्या चीज हाइड्रोजन बॉन्ड को या फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड को या क्या है डाई सल्फाइड बॉन्ड को या क्या है ग्लस क्या है ग्लाइकोसिडिस बॉन्ड को। तो इसका जो सही आंसर क्या होंगे आपको 35 का सही आंसर ए नंबर होंगे। क्या चीज़ हाइड्रोजन बॉन्ड को है जो 70 डिग्री सेल्सियस पे है जो ब्रेक डाउन करता है, क्या चीज़ 70 डिग्री सेल्सियस पे, ठीक है। अब आगे बढ़ रहे हैं, देख रहे हैं छत्तीस नंबर क्वेश्चन, इसमें आपसे पूछा गया बायोलिस्टिक गन किसके लिए उपयुक्त होता है। क्या चीज इसमें पूछ रहा है कि biolistic gun is suitable for, तो किसके लिए है जो सुटेबल होता है, biolistic gun is suitable for. तो ऑप्शन नंबर ए में दिया है क्या चीज डीएनए फिंगर प्रिंटिंग, बी में दिया transformation of plant cell, C में दिया क्या है कंस्ट्रक्शन रिकॉम्बिनेंट डीएनए, डी में दिया क्या चीज कॉन्जुगेशन। तो इसका जो सही आंसर क्या है छत्तीस नंबर है जो इसका छत्तीस का आपको ऑप्शन नंबर कौन सा सही है, बी नंबर ऑप्शन है क्या चीज ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ प्लांट सेल है जो आपको सही आंसर होंगे। क्या चीज ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ प्लांट सेल, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ रहे हैं, देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर हम लोग सैंतीस देख रहे हैं। सैंतीस नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है, देखिए ये क्वेश्चन है जो इस, इस क्वेश्चन को भी आप बहुत बार रिपीट हुआ, इस क्वेश्चन को भी आप अच्छे से याद कर लेंगे और अच्छे से मॉर्निंग में आप है जो आप सेंटर पे निकलते समय एक बार इसको है जो अच्छे से देख लीजिएगा, ठीक है। इसमें आपसे पूछा गया हु वाज द फेमस क्या है पैलेंटोलॉजिस्ट ऑफ इंडिया, पैलेंटोलॉजिस्ट जो थे हु इज द फेमस क्या चीज भारत के प्रसिद्ध जीवाश्म वैज्ञानिक, क्या चीज पैलेंटोलॉजिस्ट जिसको हम लोग कहते हैं जीवाश्म वैज्ञानिक थे, जिनका नाम क्या था, तो इनका पूरा नाम था क्या चीज बीरमल सहनी, क्या चीज बीरमल सहनी नाम था, बीरमल नहीं बीरमल सहनी नाम था इनका पूरा नाम, ठीक है। चलिए इसका जो आपको ऑप्शन नंबर कौन सा सही है, तो सैंतीस का option number B A number है जो सही है, क्या चीज बीरमल सहनी, ठीक है। अब आगे बढ़ रहे हैं, देख रहे हैं अड़तीस नंबर क्वेश्चन, अड़तीस नंबर क्वेश्चन में पूछा गया है क्या चीज बोला isolation of DNA from a fungal cell involve the use of क्या चीज एंजाइम। तो इसका जो ऑप्शन नंबर ए में दिया है क्या चीज ई कोराई, बी में दिया चिटिनेज और सी में दिया हुआ क्या चीज, सी में दिया हुआ आपको क्या चीज हिंड सेकंड और डी में दिया क्या चीज लाइसोजाइम। तो इसका जो सही आंसर है क्या चीज थर्टी एट का ऑप्शन नंबर कौन सा सही है, बी नंबर सही है। बी नंबर में क्या है चिटिनेज है जो आपको सही आंसर है, ठीक है। चलिए अब थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा गया which of the following is क्या है, which of the following is a restriction endonuclease, क्या रिस्ट्रिक्शन इंडोन्यूक्लिएज है। ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ आर एन एस, बी में दिया प्रोटीएज, सी में दिया डी एन एस फर्स्ट और डी में दिया क्या चीज हिंड टू। तो इसका जो सही आंसर है क्या चीज थर्टी नाइन का आपको ऑप्शन नंबर डी है, हिंड सेकंड है जो आपको सही आंसर है, ठीक है। चालीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। चालीस नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है क्या, इसमें पूछा गया है कि a gene whose expression help to identify transform cell is, क्या चीज इसमें आपको बोल रहा है कि a gene whose expression help to identify पहचानने में है जो काम करता है क्या चीज ट्रांसफॉर्म्ड जीन सेल्स, क्या ट्रांसफॉर्म सेल। तो ए में दिया क्या चीज सिलेक्टेबल मेम्ब्रेन, बी में दिया प्लाज्मिड, सी में दिया वेक्टर, डी में दिया क्या चीज स्ट्रक्चरल जीन। तो इसका जो सही आंसर क्या है फोर्टी नंबर का, फोर्टी नंबर का आपको सही आंसर ए नंबर है, क्या चीज सिलेक्टेबल मार्कर्स, क्या है सिलेक्टेबल मार्कर जिसको हम लोग क्या चीज बर क्या है वर्ण योग चिन्हक जिसको कहते हैं हिंदी में, ठीक है। चलिए फोर्टी वन नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा कि निम्नलिखित में से विकासशील भ्रूण में क्या चीज एमिनोसेंटेसिस द्वारा किसका पता नहीं लगाया जा सकता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए में दिया डाउन सिंड्रोम को, बी में दिया है जॉन्डिस पी और पीलिया, और सी में दिया हुआ क्या चीज, क्या है फ्लाइनेट, क्या है फ्लाइन फेल्टर सिंड्रोम, और डी में दिया है क्या चीज भ्रूण का लिंग। तो इसका जो सही आंसर क्या है आपको 41 का, तो 41 का ऑप्शन नंबर क्या चीज सही होगा। देखिए इंग्लिश में पहले देखते हैं, इसमें पूछा गया which of the following can not be detected in the developing of foetus by the क्या चीज एमिनोटो जेने क्या है एमिनेटेड क्या है टेसिस। तो इसका जो सही आंसर क्या है आपको ऑप्शन नंबर कौन सा सही है, बी नंबर है, क्या चीज जॉन्डिस, पीलिया होगा, क्या चीज पीलिया होगा, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ रहे हैं, देख रहे हैं क्या चीज़ पूछा गया है क्वेश्चन नंबर। ये क्वेश्चन को है जो मैंने एक्सप्लेन भी किया था, इसमें आपको है जो कब से है जो स्टार्ट हुआ था, क्या था इसका नहीं, इसमें हम लोग को शॉर्ट क्वेश्चन लगता है देखा था, ठीक है, प्रीवियस वीडियो में, ठीक है, उसमें हम लोगों ने समझा था। इसका है जो आपसे यही पूछ रहा है कि 11 जुलाई को जो मनाया जाता है तो क्या चीज़ मनाया जाता है, 11 जुलाई इज ऑब्जर्व्ड एज, तो क्या चीज़ world environment day, world health day, world population day या नो टोबैको डे। तो इसका जो सही आंसर क्या है आपको 42 का ऑप्शन नंबर ए सही है, क्या चीज़ वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे, क्या चीज़ विश्व पर्यावरण दिवस है जो 11 जुलाई को आपको मनाया जाता है, ठीक है। चलिए एक एक क्वेश्चन को आपको बारीकी से समझाया गया था और एक एक क्वेश्चन को आपको एक्सप्लेनेशन किया गया था। आप लोग है जो अगर वो क्वेश्चन अगर बढ़िया से देख लीजिएगा तो लगभग ऑब्जेक्टिव मिल जाएगा और बन जाएगा आपको, क्योंकि उससे ही जुड़ा हुआ है ऑब्जेक्टिव लगभग क्वेश्चन, ठीक है। देखिए इसमें आपसे पूछा गया है कि एमटीपी क्या बोल रहा है, एमटीपी गर्भावस्था के कितने सप्ताह तक सुरक्षित माना जाता है, ठीक है, 43 का क्वेश्चन नंबर 43 का। देखिए तो इसमें आपसे यही पूछ रहा है, इंग्लिश में पढ़ते हैं, MTP is considered safe of to how many weeks of pregnancy. A में दिया क्या चीज 6 वीक्स और क्या चीज डी बी में दिया क्या चीज 8 वीक्स, अब सी में दिया क्या चीज 12 वीक्स और डी में दिया 18 वीक्स। तो इसका सही आंसर क्या है, डी नंबर है, 18 वीक, अठारह, अठारह सप्ताह है जो होता है, क्या चीज 18 सप्ताह। एमटीपी जो है गर्भावस्था के कितने सप्ताह सुरक्षित होता है, 18 सप्ताह, ठीक है। चलिए 18 वीक्स, ठीक है। अब आगे बढ़ रहे हैं, बयालीस sorry forty four number question, forty four number question में पूछा गया है, यही पूछा गया है ओवान जीन ओवान एंजाइम जो थ्योरी था जो किसने दिया था, मतलब सिद्धांत जो थे क्या चीज, जो एक जीन एक एंजाइम सिद्धांत किसने प्रस्तावित किया था, प्रपोज किया था, ठीक है। तो इसका जो आपको 44 का सही आंसर क्या है जो देखिए 44 का आपको सही आंसर क्या है जो देखिए इसके ऑप्शन नंबर ए में दिया क्या चीज बेडले एंड टमटन, और बी में दिया क्या चीज मेसलॉन एंड सथल, और सी में दिया क्या चीज बैल क्या है बेल्टी मोरी एंड टेमिन, और बी में दिया क्या एवरी एंड एम सी कार्टी। तो इसका जो सही आंसर क्या है 44 का ऑप्शन नंबर क्या है ए नंबर, किनके द्वारा दिया गया था, तो बेडले एंड टेमटम के द्वारा आपको दिया गया था, ठीक है।
देखिए forty four, forty five number question देखते हैं। 45 नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि क्या बोल रहा है कि व्हाट इज जंक डीएनए, क्या व्हाट इज जंक क्या है? Deoxyribonucleic acid. Option number A में दिया स्प्लिट जीन, बी में दिया है इंट्रोन, सी में दिया एक्सोन, डी में दिया प्रमोटर। तो इसका जो सही आंसर क्या है 45 का आपको ऑप्शन नंबर कौन सा सही है, बी नंबर इंट्रोन है जो आपको सही आंसर है। क्या चीज इंट्रोन। अब आगे बढ़ रहे हैं, देख रहे हैं छियालीस नंबर क्वेश्चन। छियालीस नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है जेनेटिक कोड इज अनुवांशिक कूट होता है। ऑप्शन नंबर ए में दिया क्या चीज कॉमालेस, क्या है कॉमालेस, और बी में दिया यूनिवर्सल, सी में दिया क्या चीज बोथ ए एंड बी, और डी में दिया क्या चीज ओवरलैपिंग, क्या चीज अतिछादित। तो इसका जो सही आंसर क्या है फोर्टी सिक्स का जो आपको ऑप्शन नंबर सी नंबर है जो आपको सही आंसर है। क्या चीज ए एंड सी कॉमालेस और क्या चीज यूनिवर्सल दोनों है जो आपको सही होंगे, ठीक है। अब आगे बढ़ रहे हैं, देख रहे हैं 47 नंबर क्वेश्चन। 47 नंबर जो क्वेश्चन है इसमें आपसे यही पूछा गया है कि जो टेस्ट ट्यूब बेबी जो होता है, जो आप लोग भी देखते होंगे इसका प्रचार ऐड भी आता है, आप लोग टीवी पर और यूट्यूब पर अगर देखते होंगे तो उस पर भी आपको है जो इसका ऐड दिया जाता है। इसमें आपको यही क्वेश्चन पूछ रहा है कि टेस्ट ट्यूब बेबी जो प्रोग्राम है निम्नलिखित में से किस तकनीक का प्रयोग करता है, किस तकनीक का है जो प्रयोग करता है। तो इसमें आपसे पूछा गया the test tube baby programme employs क्या है which of the following techniques. तो इसमें ऑप्शन नंबर ए में दिया आई यू आई, बी में दिया हुआ क्या चीज जी आई एफ टी, और सी में दिया क्या चीज आई सी एस आई, या डी क्या चीज जिप्ट जेड आई एफ टी। तो इसका जो ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा, तो 47 का ऑप्शन नंबर डी नंबर है जो आपको सही आंसर होगा, जिसको है जो जायगोट के द्वारा है जो किया जाता है। तो इसका है जो आपको सही आंसर क्या है ZIFT Z I F T option number. इसमें आपको जाइगोटिक इंट्रियोन फर्टिलाइजेशन होता है लगता है इसका फुल फॉर्म, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर क्या है डी नंबर है जो आपको सही आंसर है, ठीक है, 47 का। आगे बढ़ रहे हैं हम लोग, देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर 48 में, इसमें आपसे पूछा गया कि nucleic acid is polymer of, तो किसका पॉलीमर होता है न्यूक्लिक न्यूक्लिक एसिड। तो आपको ऑप्शन नंबर इसका क्या चीज डी नंबर होगा, क्या चीज न्यूक्लियोटाइड का होता है, क्या चीज न्यूक्लियोटाइड का होता है, क्या चीज इसमें आपको दिया गया था क्या चीज़ कार्बोहाइड्रेट, आरएनए, प्रोटीन और न्यूक्लिक न्यूक्लियोटाइड्स। इसका जो ऑप्शन नंबर डी है जो सही है। 49 नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा गया कि on which date international biological diversity day is celebrated. Option number A में दिया हुआ क्या चीज़ 1 सितंबर को, बी में दिया 7 जुलाई को, सी में दिया 9 अगस्त को, डी 22 मई को। तो इसका जो सही आंसर है 49 का ऑप्शन नंबर क्या चीज़ डी नंबर है, क्या चीज़ 22 मई को है जो क्या चीज़ biological diver international biological diversity day है जो मनाया जाता है, सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है, 22 मई को।
पचास नंबर क्वेश्चन देखते हैं। पचास नंबर क्वेश्चन में आपसे यही पूछा गया है, क्या पूछा गया है कि which of the following plant species is in endangered list. Endangered list में आपको कौन सा है, कौन सा स्पेसीज है प्लांट स्पेसीज। तो ऑप्शन नंबर ए में दिया क्या चीज डिलोनिक्स, और बी में दिया क्या चीज केरेटोफाइलम, और सी में दिया क्या चीज निफेंथिस, और डी में दिया है यूकालिप्टस। तो इसका जो सही आंसर क्या होंगे पचास का, पचास का ऑप्शन नंबर आपको सी है, निफेंथिस है जो आपको क्या चीज है इंडेंजर्ड लिस्ट में है, क्या चीज प्लांट स्पेसीज के, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इक्यावन नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है क्या, फिफ्टी वन नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि व्हीच, क्या बोला, व्हीच ऑफ द फॉल, क्या which of the national aquatic animal of India. इसमें आपसे पूछ रहा है national aquatic animal of India. ये अगर क्वेश्चन आपसे पूछ दिया जाएगा तो ये क्वेश्चन आपको बहुत ईजी है। ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है क्या चीज़ सी हॉर्स, बी में दिया रिवर डॉल्फिन, सी में दिया हुआ है ब्लू बेल, और डी में दिया है गंगेटिक शार्क। इसका जो सही आंसर है option number B number river dolphin है जो इसका सही आंसर होंगे फिफ्टी वन का, ठीक है।
इसका सिक्स सिक्स
अब आगे बढ़ते चलते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर 52 में, 52 में आपसे पूछा गया है कि इन व्हीच ऑफ, क्या बोला है, in, in the following which one is क्या है टर्मिनेशन कोडोन। इसमें आपसे पूछा गया है कि मतलब इसमें से कौन ऑप्शन है जो एक ऑप्शन है जो टर्मिनेशन कोडोन है। तो ऑप्शन नंबर ए में दिया यू ए जी, बी में दिया हुआ ए यू जी, और सी में दिया जी यू जी, और डी में दिया है बोथ ए एंड बी। तो इसको इसमें जो आपको है टर्मिनेशन कोडोन कौन है, 52 का जो ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा, तो ए नंबर है जो आपको सही आंसर है। क्या होगा, यू ए जी है जो आपको सही आंसर होगा, ऑप्शन नंबर ए है जो आपको सही आंसर होंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं 53 नंबर क्वेश्चन में इससे आपसे पूछा गया है क्या, इसमें आपसे पूछा गया है कि कंजर्वेशन ऑफ ऑर्गेनिज्म, क्या बोला, conservation of organism in natural habitat is called. तो देखिए, तो इसमें आपको एक्सप्लेन किए थे, उसमें आपको समझाया गया था कि इन क्या है इंस्टीट्यूट कंजर्वेशन क्या होता है, एक्सट्यूट कंजर्वेशन क्या होता है। इसमें आपको है जो एक्सप्लेनेशन किया गया था जिसमें आपको समझाया गया था क्या चीज़, बाह्य स्थानीय संरक्षण और क्या चीज़ होता है बाह्य स्थानीय संरक्षण और स्थाना क्या है स्थानीय संरक्षण जिसको हम लोग कहते हैं, ठीक है। तो इसका जो आपको सही आंसर क्या होंगे आपको 53 का, तो 53 का ऑप्शन नंबर बी है जो जोली-, जोलॉजिकल गार्डन है जो इसका सही आंसर होंगे। देखिए इसमें ये पूछ रहा है कि जो conservation of organism in natural habitat, natural प्राकृतिक जो बोल रहा है नेचुरल हैबिटेट, ठीक है। तो इसका जो आपको ऑप्शन नंबर क्या चीज बी नंबर बतलाए, जोलॉजिकल गार्डन है जो आपको सही आंसर होंगे, ठीक है। चलिए 54 नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि निष्क्रिय प्रतिरक्षा की खोज किसने की, जो पैसिव इम्यूनिटी था, जो who was the discovered of passive immunity. Option number A में दिया हुआ क्या चीज लुइस पास्चर्स, बी में दिया हुआ एडवर्ड जेनर और एडवर्ड जान जेनर। अब इसमें आपको क्या चीज़ सी में दिया है क्या चीज़ रॉबर्ट कोच, और डी में दिया क्या चीज़ एमिल बोन वेरिंग। तो इसका जो सही आंसर होंगे डी नंबर होंगे। डी नंबर में क्या चीज़ ऑप्शन डी नंबर होंगे क्या चीज़ एमिल बोन बेरिंग है जो आपको सही आंसर होंगे। एमिल बोन बेरिंग है जो आपको सही आंसर होंगे डी नंबर। आगे बढ़ रहे हैं, देख रहे हैं पचपन नंबर क्वेश्चन। इसमें आपसे पूछा गया क्या जो प्लाज्मा सेल जो होते हैं, plasma cell are derived from, क्या जो प्लाज्मा सेल होते हैं बोल रहा है क्या चीज़ plasma cell is derived from. तो इसमें आपको क्या बोल रहा है, तो ऑप्शन नंबर ए में दिया है क्या चीज़ मेमोरी बी सेल, बी में दिया है हेल्पर टी सेल, सी में दिया है क्या चीज़ मेमोरी टी सेल, और डी में दिया क्या चीज़ साइटोटॉक्सिक टी सेल। तो इसका जो सही आंसर क्या होंगे पचपन का आपको ऑप्शन नंबर क्या चीज़ ए नंबर होंगे जो सही होंगे। ए नंबर में क्या है मेमोरी बी सेल है जो आपको सही आंसर होगा। क्या चीज़ जो प्लाज्मा क्या है plasma cell are derived from क्या चीज़ मेमोरी बी सेल है जो इसका सही आंसर होंगे, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं 56 नंबर क्वेश्चन। 56 नंबर क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया है, जो देखिए 56 नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है, क्या पूछा गया है इसमें आपसे पूछा है चिकन पॉक्स किसके कारण होता है। क्या बोला है चिकन पॉक्स, तो ए में दिया है क्या चीज, ए में दिया बाइट क्या है बैक्टीरियो फैक्स टी टू के द्वारा, बी क्या चीज एडिनो वायरस के द्वारा, और सी दिया हुआ क्या चीज एस भी फोर्टी वायरस के द्वारा, और डी क्या है बैरीसेला जोस्टर वायरस के द्वारा। तो इसका जो सही आंसर होंगे क्या चीज डी नंबर होंगे। डी नंबर में आपका कौन सा है जो आपको ऑप्शन है, तब क्या है बैरीसेला जोस्टर वायरस, जिसको हम लोग क्या चीज कहते हैं बैरीसेला जोस्टर विषाणु के कारण होता है, ठीक है। अब आगे बढ़ते चलते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर 57 में। 57 में आपसे क्या पूछा गया, देखिए ये क्वेश्चन हम लोगों ने मॉर्निंग में भी देखा था, जो आपसे पूछा गया था क्या चीज मॉलिक्यूलर सीजर के बारे में। इसमें आपसे यही पूछा गया था कि मॉलिक्यूल, उसमें आपको है जो क्वेश्चन पूछा गया था तो जिसका ऑप्शन था मॉलिक्यूलर सीजर, ठीक है। इसमें आपको पूछा गया molecular scissor used in genetic engineering is, क्या बोला है कि molecular scissor is used in genetic engineering. तो ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है क्या चीज एमाइलेज, बी में दिया हुआ है क्या चीज लाइगेज, सी में दिया रेस्ट्रिक्शन इंडोन्यूक्लिएज, डी में दिया क्या चीज हाइड्रोलाइज। इसका जो सही आंसर क्या होंगे 57 का सी नंबर होंगे जो सही है, रेस्ट्रिक्शन इंडोन्यूक्लिएज है जो इसका सही आंसर होंगे, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, देखते हैं 58 नंबर क्वेश्चन। 58 नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा गया कि मानव निर्मित एलिपोलाइडी अनाज की फसल है, क्या चीज एलिपोलाइडी अनाज की फसल है। तो इसमें आपको क्या है एलिपोलाइडी है जो अनाज का फसल कौन है, तो आपको क्या चीज 58 नंबर क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। 58 नंबर क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया है, क्या चीज बोल रहा था 58 नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा गया कि एक मानव निर्मित क्या है एलोपोलाइडी अनाज फसल है। तो ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ क्या चीज था जी में, बी में दिया है क्या चीज ट्रेस क्या है ट्रिक्टेली, क्या है ट्रीटिसेली, सी में दिया क्या चीज हुंड्रियम क्या है भेलुगेरी, और डी में देखा चीज रे, क्या है रेपेनो बेरेसिका। तो इसका जो सही आंसर क्या होंगे? 58 का ऑप्शन नंबर बी है जो क्या चीज ट्रीटिसेली है जो आपको सही आंसर होंगे। 59 नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि द एल्कोलॉइड, क्या बोला, द एल्कोलॉइड फ्रॉम क्या है, कोलिकम ऑटोनेन क्या है, नेले ऑफ फैमिली लाइसेस इन क्या है इंड्यूसेज। ऑप्शन नंबर ए में दिया है डोरमेंसी, बी में दिया है क्या चीज सेल डिवीजन, सी में दिया है पॉलीपोलाइडी या डी में दिया है स्टेरिलिटी। तो इसका जो 59 का जो सही आंसर होंगे सी नंबर होंगे, सी नंबर में पॉलीपोलाइडी है जो इसका सही आंसर होगा, ठीक है, पॉलीपोलाइडी। साठ नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है, क्या पूछा गया है, ये क्वेश्चन लगता है पहले भी हम लोगों ने देखा था। साठ नंबर में आपसे यही पूछा गया है कि the first clinical gene therapy was done for the treatment of, तो किस चीज़ का ट्रीटमेंट के लिए, तो ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ क्या जी एड्स, क्या है सिस, क्या है सिस्टिक फिब्रोसिस, और सी में दिया क्या चीज कैंसर, डी में दिया क्या चीज एस सी आई डी। तो इसका जो सही आंसर क्या होंगे, ऑप्शन नंबर ए है जो इसका सही आंसर क्या चीज है, एड्स, एड्स है जो इसका सही आंसर क्या है, एड्स, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर इकसठ में। इकसठ में आपसे पूछा गया है क्या, इकसठ नंबर क्वेश्चन में आपसे यही पूछा गया है क्या, इकसठ नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है क्या, जो देखिए सिक्सटी वन नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि which part of the tobacco plant is infected by क्या मेलाइडोजेनी क्या है इनकोगेंटिया। तो ऑप्शन नंबर ए में दिया फ्लावर, बी में दिया स्टेम, सी में दिया लीफ, डी में दिया रूट। तो इसका जो सही आंसर क्या होंगे, तो सिक्सटी का सही आंसर, सिक्सटी वन का सही आंसर डी नंबर रूट है जो आपको सही आंसर होंगे, क्या जी रूट डी नंबर ऑप्शन, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ रहे हैं, देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू में। सिक्सटी टू में आपसे पूछा गया फर्स्ट क्लोन्ड एनिमल। तो हम लोगों ने, हम लोग जो है जो एट क्लास से ही पढ़ते आ रहे हैं, इस ये जो क्वेश्चन था एट क्लास में है जो कुछ नोट्स दे करके इस चीज़ को है जो एक टॉपिक को समझाया गया है, वहाँ पर आपको चार से पाँच लाइन लिखा गया, वहाँ पर आपको समझाया गया था। लेकिन हम लोगों ने ट्वेल्थ में जा करके इसको है जो अच्छे तरह से पढ़ा और एक्सप्लेनेशन के साथ, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर क्या होगा, जो देखिए ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है यही कि क्या चीज बोल रहा है डॉली शिप्स, बी में दिया मॉली या सी में दिया पॉली या डी में दिया डॉग। तो इसका जो आपको 62 का जो सही आंसर होंगे डॉली शिप है जो है क्या चीज फर्स्ट क्लोन्ड एनिमल है जो डॉली शिफ्ट है जो आपको सही आंसर होंगे, ठीक है। ये है जो हम लोग एट क्लास से ही पढ़ते आ रहे हैं, तो एट क्लास में थोड़ा बहुत पढ़ने का था, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ रहे हैं, देख रहे हैं question number eight sixty three number में। सिक्सटी थ्री नंबर में आपसे क्या पूछ लिया गया है, इसमें आपसे पूछा गया है कि noise pollution created if noise is in excessive to, तो कितना से कितना डेसिबल में होता है जो आप लोग को नॉइज पोल्यूशन है जो नॉइज पोल्यूशन में आ जाता है जो आपको आता है। तो ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है क्या सिक्सटी थ्री का ऑप्शन नंबर ए में दिया है क्या चीज़ पचास से साठ डेसिबल, अस्सी में बी में दिया क्या सत्तर से पचहत्तर डेसिबल, सी में दिया चालीस से पैंसठ डेसिबल और डी में दिया क्या चीज़ अस्सी से निन्यानवे डेसिबल। तो इसका जो सही आंसर क्या है, डी नंबर ऑप्शन है जो आपको सही आंसर क्या चीज़ अस्सी से लेकर के निन्यानवे डेसिबल, ठीक है। अब आगे बढ़ रहे हैं, देख रहे हैं सिक्सटी फोर नंबर क्वेश्चन, इसमें आपसे यही पूछा गया है कि which of the following is biodegradable pollutant. तो इसमें आपको बायोडिग्रेडेबल पॉल्यूटेंट कौन है। देखिए हम लोगों ने पहले जो पहले जो क्वेश्चन देखे थे उसमें आपसे यही पूछा गया था कि नॉन बायोडिग्रेडेबल, इसमें आपसे पूछा गया बायोडिग्रेडेबल, उसमें क्या चीज़ था, जैव निम्नीय कर, करणीय प्रदूषण, ठीक है, इसमें है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन नंबर ए में दिया पॉलिथीन, बी में दिया डीडीटी, सी में दिया प्लास्टिक्स और डी में दिया सीवेज। देखिए तो इसमें पॉलिथीन है, डीडीटी है और क्या चीज़ प्लास्टिक है। तो ये जो तीनों है जो क्या चीज़ बायोडिग्रेडेबल पोल्यूटेंट नहीं है, ये है जो आपको नॉन बायोडिग्रेडेबल। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी होंगे, क्या चीज़ बाहित मल जल है जो आपको सही आंसर है, ऑप्शन नंबर डी है, क्या चीज़ बाहित मल जल है, सीवेज है जो इसका सही आंसर है, ठीक है। अब आगे बढ़ रहे हैं, देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर पैंसठ में, पैंसठ में आपसे पूछा गया, देखिए एक एक क्वेश्चन को हिंदी इंग्लिश दोनों में हमने समझाया है, एक एक क्वेश्चन को बारीकी से समझाया है कि छोड़ करके नहीं कि आपको है जो आगे बढ़ते चले गए, ठीक है। तो एक अब आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर 65 में। 65 में आपसे यही पूछा गया है कि CO is more toxic than CO2 because, option number A में दिया है इट डैमेज लंग्स, सी में दिया, बी में दिया है it forms acid with water, C में दिया क्या it affects the क्या है नर्वस सिस्टम्स, डी में दिया क्या it reduces the oxygen carrying capacity of haemoglobin. Option number A में दिया हुआ क्या चीज हम लोगों ने देखा, तो इसका जो सही आंसर 65 के जो ऑप्शन नंबर आपको डी नंबर है जो आपको it reduces the it reduces the oxygen carrying capacity of haemoglobin. क्या यह हेमोग्लोबिन की ऑक्सीजन क्या चीज वहन क्षमता को कम कर देता है, ठीक है। चलिए 66 नंबर क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया, 66 नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है क्या, इसमें आप लोग देखिए 66 नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है क्या, जो देखिए इसमें आपसे पूछा गया है कि which of the following plants is used for the क्या है purification of water. Option number A में दिया हुआ क्या चीज, ए में दिया हुआ स्पायरोगायरा, बी में दिया हुआ कोल क्या है क्लोरेला, सी में दिया क्या चीज ई कॉर्निया, बी में दिया हुआ क्या चीज बेजियोटेटा, क्या बोला है बेजिएटा। तो इसका जो सही आंसर क्या है बेगियोटा। तो ऑप्शन नंबर इसका सही आंसर क्या है 66 का, 66 का आपको ऑप्शन नंबर सी नंबर है ई कॉर्निया है जो आपको सही आंसर है, क्या चीज ई कॉर्निया है जो आपको सही आंसर है, ठीक है। 67 नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है, क्या पूछा गया इसमें पूछा गया निम्नलिखित में से कौन है जो क्या चीज ओपिएट नारकोटिक है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए में क्या दिया हुआ, ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ क्या चीज एल एस डी, बी में दिया मॉर्फिन, सी में उद-, क्या उत्तेजक, डी में दिया है तंबाकू। तो इसका जो सही आंसर क्या होंगे 67 का, which of the following is and क्या है ओपिटेट नारकोटिक्स।
ए में दिया एल एस डी, बी में दिया मॉर्फिन, सी में दिया क्या स्टिमुलेट क्या स्टिमुलेंट, अब बी में दिया हुआ, डी में दिया क्या चीज टोम्बैको। तो इसका जो 67 का ऑप्शन नंबर क्या है, बी नंबर मॉर्फिन है जो आपको बी नंबर ऑप्शन है जो सही आंसर है, ठीक है। अड़सठ नंबर क्वेश्चन देखते हैं। 68 नंबर क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है क्या कि जो डीएनए जो है, क्या चीज बोल रहा है कि डीएनए जो है आपसे क्या पूछा गया, डीएनए का जो है जो मिथाइलेशन कहाँ होता है। तो इसमें आपसे पूछा गया कि डीएनए का मिथाइलेशन कहाँ होता है। तो डीएनए इज क्या बोल रहा है कि डीएनए इज मिथाइलेट एट, क्या चीज डीएनए इज मिथाइलेट एट, तो कहाँ होता है। तो ऑप्शन नंबर ए में दिया है ए रिड्यूसेज, बी में दिया है टी रिड्यूस और सी में दिया है क्या चीज, सी में दिया है सी रेडियो क्या है रेसिड्यू और डी में दिया क्या चीज बोथ ए एंड सी। तो इसका जो सही आंसर क्या होंगे, ऑप्शन नंबर इसका क्या चीज सही आंसर क्या होंगे, ऑप्शन नंबर इसका सही आंसर 68 का आपको डी नंबर है जो इसका सही आंसर होंगे, बोथ ए एंड सी, क्या चीज बोथ ए एंड सी है जो सही आंसर होंगे। ए रेडी क्या है रेसिड्यू और बी में और क्या चीज सी रेडी रेसिड्यू है जो सही आंसर होंगे, ठीक है। अब देख रहे हैं सेकेंड लास्ट क्वेश्चन है हम लोग का 69 में, इसमें आपसे यही पूछा गया कि डीएनए का प्रति क्या है प्रतिकृतिकरण होता है, तो कितना रि, क्या रिप्लिकेशन ऑफ डीएनए, क्या replication of DNA occurs in, तो थ्री से फाइव डायरेक्शन और फाइव से थ्री डायरेक्शन, या क्या चीज बोथ थ्री से फाइव डायरेक्शन एंड क्या चीज फाइव से थ्री डायरेक्शन या नन ऑफ दिस. तो इसका जो आपको सही आंसर होंगे 69 का जो क्या होंगे, तो आपको 69 का जो सही आंसर होंगे जो सी नंबर होंगे। सी नंबर में हम यही दिया गया है कि दोनों बोथ तीन से पाँच डायरेक्शन है या पाँच से तीन डायरेक्शन, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर क्या होंगे, सी नंबर, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर 70 में आपसे पूछा गया है कि जो M R N A formed in, तो एम आर एन ए का जो निर्माण होता है जो कहाँ होता है, एम आर एन ए जिसको हम लोग कहते हैं एम राइबो न्यूक्लिक एसिड जिसको हम लोग कहते हैं, तो एम आर एन ए का है जो निर्माण कहाँ होता है, तो ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ क्या चीज राइबोसोम में, बी न्यूक्लियस में, और सी में दिया गया माइटोकॉन्ड्रिया में, और डी में दिया हुआ क्या चीज साइटोप्लाज्म में। क्या चीज ऑप्शन नंबर ए में क्या दिया हुआ था कि एम आर एन ए का निर्माण कहाँ होता है, तो ए में दिया कहा है राइबोसोम में, बी में केंद्रक में, और सी में दिया माइटोकॉन्ड्रिया में, और सी डी में दिया क्या चीज कोशिका कोशिका द्रव में। तो ऑप्शन नंबर इसका कौन सा सही होगा, सत्तर का बी नंबर है जो ऑप्शन नंबर इसका न्यूक्लियस केंद्रक में होगा, न्यूक्लियस है जो आपको सही आंसर होंगे। ऑप्शन नंबर बी है जो सत्तर का सही आंसर होंगे। तो यही आपका है जो लगभग लास्ट क्वेश्चन है, और बाकी जो शॉर्ट और लॉन्ग है जो कोशिश करूंगा कि आपको है जो लाइव अगर होगा तो हो सकता है, अगर लाइव अगर हो जाए तो लाइव लूँगा तो आपको है जो साढ़े आठ से अगर नौ के बीच में है जो लूँगा, ठीक है। तो आप लोग है जो पूरा है जो मन लगा के पढ़ाई करते रहें और अच्छा से अच्छा है जो नंबर लाने का प्रयास करें, ठीक है। तो आपको है जो देखिए मैंने जितना भी आपको पीछे का शॉर्ट और लॉन्ग क्वेश्चंस दिया है और ऑब्जेक्टिव जितना भी क्वेश्चंस दिया, सबको आप एक एक बार बारीकी से अगर देख के चल जाइएगा तो आपको है 80 plus mark 85 plus mark एकदम रखा हुआ वहाँ से कहीं नहीं अगर बढ़िया से देख के चल जाइएगा मॉर्निंग में तब। क्योंकि एक एक क्वेश्चन को है जो हम लोग खुद एनालिसिस करके आपको तैयार किया गया है एक एक क्वेश्चन को। तो ठीक है तो आप है जो इस चीज़ को है जो बेहतर ढंग से समझे और एक एक क्वेश्चन को है जो एक्सप्लेनेशन किया गया है, ठीक है। तो आप है जो पूरा मन लगा के पढ़ाई करते रहें और बेहतर से बेहतर है जो नंबर लें, ठीक है। तो बाय, सी यू सुन बच्चा पार्टी, मिलते हैं अगर होगा तो नौ बजे के आसपास, ठीक है। तो बाय।